सोनी जी को भी इस चर्चा में शामिल करते हैं। सोनी जी गुड आफ्टरनून, बताइए आज आपकी रणनीति क्या होगी इस आखिरी घंटे के लिए?
गुड आफ्टरनून और uh, मेरा जो अभी स्टॉक पिक रहेगा, दो स्टॉक पिक्स है, वो भी बाय की तरफ है। मार्केट अभी मुझे थोड़ा स्टेबल लग रहा है इन द सेंस कि एक कंसोलिडेट हो सकता है, नेक्स्ट वीक में ऊपर भी जा सकता है। थोड़े बहुत अग्रेसिव पुट राइटिंग हो रही है नीचे के बेस में, तो इसीलिए दोनों स्टॉक पिक्स अभी मेरा बाय की तरफ है। पहला रहेगा ऑटो सेक्टर में से, वो है Tata Motors. Tata Motors में काफी अच्छा लॉन्ग बिल्टअप पोजीशन देखने को मिल रहा है आज। प्लस Tata Motors बहुत ही अच्छे अपने आप को 700 का एक बेस बना रहा है और जब परसों एक फॉल आया था मार्केट में, वो 700 का एक लेवल टेस्ट करके दोबारा उसके ऊपर गया था। सो काफी अच्छा सपोर्ट बेस है 700। तो जब तक 700 होल्ड कर रहा है Tata Motors में तेजी बनी रहेगी और वो टुवर्ड्स 800 ग्रेजुअली जा सकता है। बट अभी एक ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव के तौर से Tata Motors आप शॉर्ट टर्म व्यू के लिए बाय कर सकते हैं। छोटा स्टॉप लॉस लगाएंगे, 710 का ही स्टॉप लॉस लगाइए और छोटा अभी के लिए जो टारगेट बनेगा वो है 750 से लेके 760 तक। तो ये रहा पहला स्टॉक पिक। दूसरा है Laurus Labs. Laurus Labs में बहुत ही अच्छा, एक बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट नजर आने को दिख रहा है अभी यहाँ पे। 415 के ऊपर अगर Laurus Labs क्लोज देता है तो वो ब्रेकआउट कंफर्म हो जाएगा। सो Laurus Labs आप 400 के स्टॉप लॉस के साथ बाय कर सकते हैं, 440 और 445 के टारगेट के लिए।
तो Laurus Labs और Tata Motors दो टॉपिक सोनी जी की तरफ से है। 440 से 445 का टारगेट है Laurus Labs में और 400 का स्टॉप लॉस लगाना नहीं भूलिएगा। ट्रेडिंग कॉल है, शॉर्ट टर्म के लिए है, तो बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड ना करें। और Tata Motors 750 से 760 के शॉर्ट टर्म टारगेट के लिए आप यहां पर बेट लगा सकते हैं, 710 का स्टॉप लॉस लगा ले। आदित्य, आपकी दो टॉपिक कौन सी होंगी?
अ, मैं दोनों लार्ज कैप्स के साथ जाना चाहूंगा विश्व मोहन जी। एंड uh, क्योंकि क्रिसमस का टाइम है, सबको त्योहार uh, अच्छा लगता है और सबको गिफ्ट चाहिए रहते हैं। जैसे सांता आके गिफ्ट दे तो हम भी अपने तरफ से दो गिफ्ट देते हैं और uh, थोड़ा सा पोजिशनल ट्रेड देते हैं, ना कि डे ट्रेड देंगे हम। सो uh, दो स्टॉक्स, एक पहला है रिलायंस इंडस्ट्रीज स्टॉक का अगर आप लॉन्ग टर्म या मीडियम टर्म चार्ट निकाल के देखेंगे, दो साल से कंसोलिडेशन चल रहा है स्टॉक में और मुझे लग रहा है कि कंसोलिडेशन से ब्रेकआउट आने के लिए स्टॉक रेडी है। अब करंट levels पे अगर आप खरीदारी करेंगे, इमीडिएट टारगेट रहेगा 2650 का। अगर आप इसमें थोड़ा बने रहेंगे एक से दो महीने के लिए तो आपको कम से कम इसमें 2800 से 2900 के लेवल्स दिखाई देंगे। नीचे सपोर्ट बहुत अच्छा 2500 2520 का है तो वो स्टॉप लॉस लगाएंगे और रिलायंस इंडस्ट्रीज में एक बाई करके चलेंगे। दूसरा स्टॉक Asian Paints, अगेन बहुत अंडर परफॉर्मेंस हुआ है और पेंट्स सारी कंपनीज अंडर परफॉर्मेंस किया है और अब जाके कहीं ना कहीं स्टॉक ब्रेकआउट करके एक कंटिन्यूएशन अप मूव के तरफ जा रहा है। तो करंट levels पे खरीदारी करेंगे। Asian Paints अगेन पोजिशनल रहेगा थोड़ा, 3440 का पहला टारगेट अगर उसको ब्रीच करता है तो फिर 3600 तक के लेवल्स हमें देखने मिल सकते हैं Asian Paints में। नीचे स्टॉप लॉस लगा है 3300। तो रिलायंस एंड Asian Paints दो टॉप बेट रहेंगे एंड ये मोर ऑफ पोजिशनल व्यू के हिसाब से है तो आप इसमें खरीदारी करके बने रहे।
पोजिशनल नज़रिए से इसे आप खरीद कर बने रह सकते हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज और Asian Paints दो दिग्गज जहां पर खरीदारी की सलाह आ रही है आदित्य की तरफ से, और वहां सोनी जी ने भी Tata Motors खरीदारी की सलाह दी थी। लेकिन चलिए अब ब्रॉडर मार्केट की ओर बढ़ते हैं।